हेलो फ्रेंड्स, आप सबको शिवरात्रि की शुभकामनाएं। और शिवरात्रि पर ये मैं स्पेशल थाली आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, ये आप किसी भी व्रत में उपवास में बना करके खा सकते हैं। सब चीज़ें इसमें बिना लहसुन प्याज के बनी हुई हैं। सबसे पहले तो ये आलू टमाटर की सब्ज़ी जो बहुत टेस्टी लगती है खाने में, और ये सूखी अरबी मसाले वाली, और ये है हमारी मखाने की खीर, और ये हैं हमारे दही बड़े, व्रत के दही बड़े हैं ये, सबसे ज़्यादा स्पेशल बात ये है। और कुटू की पूरी साथ में, और साथ में ये हरे धनिए की सिंपल चटनी। लेकिन ये थाली इतनी टेम्पटिंग और इतनी टेस्टी लगती है ना खाने में, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। और अमेजिंग रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ, तो प्लीज़ साथ दीजिए। Hello friends, welcome to my channel kitchen tadka with Pooja. तो सबसे पहले हम ना इसके लिए अपनी चटनी रेडी कर लेते। थोड़ा सा धनिया ले लिया है, कुछ हरी मिर्च ले ली है, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा वाइट नमक, जो नहीं डाल खाते हैं आप उसे निकाल दीजिए। दही डाल करके अब हम इसे एक बार पीस लेंगे और हमारी रेडी है। अभी देखिए मैंने दो टमाटर, तीन टमाटर को चॉप कर लिया है, बड़े साइज़ के दो टमाटर थे, अदरक और हरी मिर्च ये हम इसमें डाल करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और ये मैंने चार छोटे मीडियम साइज़ के आलू को फोड़ लिया है। देसी घी लिया है, आप तेल या किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हरी मिर्च डाला है। उसके बाद इसमें ये जो हमने पेस्ट बनाया है ना टमाटर का, ये डाल दें। अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो बिल्कुल स्किप कर दीजिएगा। और इसमें साथ में थोड़ी सी दही डाली है। आप सिंपल यहाँ आलू डाल करके, आलू फ्राई करके और दही डाल सकते हैं। और उसके बाद जैसे ही सब्ज़ी बनाई जा रही है वैसे आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो तो बिना टमाटर के भी आप इसे बना सकते हैं, लेकिन हम लोग खा लेते हैं। और इसी के साथ ये आलू डाले हैं। जैसे हमने आलू डाला है ना, आप आलू फ्राई करेंगे, फिर उसके बाद इसमें थोड़ा सा फेंटा हुआ दही डालेंगे, फिर पानी डालेंगे, फिर इसको हम पकाएंगे। इसमें भी मैंने पानी डाल दिया है और बस अब इसको हम पकने देंगे। बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब बॉयल्ड हमारे आलू हैं ही हैं पहले से। अब ये देखिए, ये मैंने नमक डाल दिया है स्वाद में, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सौंफ का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च अगर नहीं लेते हैं तो स्किप कर दीजिए। गरम मसाला मेरा घर का पिसा हुआ है और खाने वाला व्रत वाला नमक, इसको अच्छे से मिक्स करना है। और ये अरवी को, मेरे ढाई सौ ग्राम अरवी है, उसको हमने उबाल के पीसेस में कट कर लिया था। इसको हम इस मसाले में कोट कर देंगे। अच्छे से कोट हो जाता है क्योंकि हमारी मस जो अरवी है थोड़ी सी गीली होती हैं। और ये एक चम्मच घी ले लिया है, जीरा डाला है, हरी मिर्च डाली है, अच्छे से क्रैकल होने देंगे इसको। फ्रेंड्स, आप जो मसाले नहीं खाते हैं उनको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये अरबी बहुत टेस्टी लगती है, आप किसी भी व्रत में आप बना करके खा सकते हैं। इसमें भी आप टमाटर का यूज़ कर सकते हैं, मैंने इसमें बिना टमाटर के बनाया है। बस अब इसको इस घी में हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
आप जो भी तेल या घी का इस्तेमाल करते हैं वो सब वो कर सकते हैं। मैंने घी लिया है इसमें इस समय। अभी देखिए अभी से इसका इतना अच्छा कलर आया है और इतने हमारी इधर सब्ज़ी भी रेडी हो गई है। इसमें मैं नमक डाल देती हूँ थोड़ा सा और ऊपर से हरा धनिया से गार्निश कर देंगे। बस अभी ये सब्ज़ी हमारी रेडी है, इसको बंद कर देते हैं और अपनी अरवी एक बार चेक कर लेते। देखिए हमारी अरवी का भी कितना अच्छा कलर आया है, बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है। और ऊपर से हरा धनिया डाल करके इसको भी हम अलग ढककर रख देंगे। इतने अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ हम चलते हैं। देखिए हमारी अरबी की सब्ज़ी कितनी टेस्टी लग रही है। अब एक चम्मच मैंने घी ले लिया है टेबल स्पून और इसमें कुछ मखानों को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है, निकाल लेंगे। फिर एक चम्मच घी ले लिया है। अब इसमें कुछ बादाम, काजू और किशमिश को हमने फ्राई कर लेना है, इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इसमें मैंने आधा लीटर दूध लिया है, ज़्यादा दूध की मैंने नहीं बनाई है अभी। तो इनको हम मखानों को पीस लेंगे, थोड़े मखाने अलग निकाल कर रख लेंगे, वो गार्निशिंग में यूज़ करेंगे। दूध मेरा बॉयल्ड है, इसके साथ मैंने ये मखाने और चीनी आधा कप डाल दी है। बस अब हमें इसे पकने देना है और आधा चम्मच ही मैंने इसमें इलायची पाउडर डाला है। इसके बाद जैसे ही पक जाते हैं, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा, हम इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा केसर का दूध मैंने बना करके रखा था, उसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। बहुत टेस्टी लगती है केसर के फ्लेवर से। और ऊपर से थोड़े से मखाने जो मैंने बचाए थे, बाकी मखाने हम अपनी जब रेसिपी शेयर करेंगे उसमें कर देंगे। ये देखिए हम खीर को भी अलग से हम सर्व कर लेते हैं और थोड़े से गार्निश कर देंगे हम। ये हमारी खीर भी रेडी है। अब चलते हैं अपने आलू की तरफ। अपने जो हमने दही बड़े बनाए हैं उसके लिए हमने दो आलू लिए हैं। इसको हमें अच्छे से फोक से हम इसको इस तरह से मैश कर लेंगे। और ये इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाला है। फ्रेंड्स बहुत आसान रेसिपी है। और ये व्रत उपवास का सिंघाड़े का आटा लिया है मैंने। देखिए कुल दो टेबल स्पून आटा लिया है, चम्मच मतलब दो चम्मच हमें आटा लेना है और थोड़ा सा नमक डालना है इसमें हमें। अब इसको हमें हल्के से मिक्स कर लेना है। इसे ना तो हमें बहुत ज़्यादा गीला रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा सूखा रखना है। फ्रेंड्स बहुत अच्छा बनता है। अब ये देखिए इसमें हम थोड़ा सा मैं इसमें बिल्कुल थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूंगी ताकि इसको जो हम जो हम इसके बॉल्स बना के रेडी करना चाहते हैं पकौड़े, वो रेडी हो जाएं आराम से। इस तरीके से हम इसे मिक्स अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स, अगर आपको थोड़ा सा गीला हो जाता है। अब इसमें ये जो हमारा आटा, इसको हम पहले हाथ को थोड़ा सा गीला कर लेंगे और इस तरीके से इसमें हम इसके इस तरीके से हम इसके गोले बनाएंगे। देखिए हाथ को हल्का सा घुमाएंगे, बहुत आराम से ही गोल हो जाएंगे। और अब बस अब हम इसको अपना हमने तेल को भी ऑयल को भी हमने गरम कर लिया है और इसको हम इसमें तल लेंगे सभी बॉल्स को।
और बहुत ज़्यादा तेज़ उसमें हमें फ्लेम पर इसको नहीं तलना है क्योंकि फिर ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। बस अब हम इसको पलट देंगे इस तरीके से ताकि अच्छे से सीख जाएं। और फिर हम इनको जब ये सीख जाएंगे, ब्राउन हो जाएंगे, फिर हम इसको निकाल देंगे बाहर। अब इसको ये देखिए मैंने पानी ले लिया है और इसको पानी में हम तुरंत डाल देंगे क्योंकि हम अभी इसको सर्व करेंगे तो इसलिए मैंने अभी इसको तुरंत पानी में डाल दिया है। अगर इसको आप बाद में सर्व करेंगे तो आप इसके लिए गर्म पानी में आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हैं। अब बहुत हल्के हाथों से देखिए हमें इसको स्क्वीज़ करना है। अगर आपको बाद में बनाना है तो आप पकौड़ों को बाद में ही गर्म पानी में डालिएगा। ये मुझे तुरंत सर्व करने थे तो मैंने इसलिए तुरंत ही इसे सादे पानी में डाल दिया है। अब इनको असेंबल कर लिया है और ये दही मैंने फेंट के रखी थी तो इसको हम इसके ऊपर पहले सबसे पहले हम दही डालेंगे। और ये मैंने फ्रेंड्स मैंने पहले भी आपके साथ इस चटनी की रेसिपी शेयर करी हुई है, आप उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इस पर ये इमली की चटनी हम मैंने बिल्कुल व्रत के लिए बनाई थी और वही रेसिपी वही चटनी है ये, इस पर हम डाल देंगे। और साथ में हम इसके साथ ऊपर से थोड़ी सी जो हमने हरी चटनी रेडी करी है हम वो भी डाल दें। अरे यार थोड़ी सी हम इसमें ग्रीन चटनी डाल देंगे और ये इसके साथ हमें ऊपर से नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। बस मैंने भुना जीरे का पाउडर मैंने इसके ऊपर से डाला है क्योंकि नमक हम हमने डाला हुआ है अपने वड़ों में, आप चाहते हैं तो डाल सकते हैं। अब इस ये हमारे दही बड़े भी रेडी हैं। बस ध्यान रखिएगा आपको जिस समय सर्व करना हो तभी आप इसे पानी में डालिएगा, नहीं तो बिल्कुल मेल्ट हो जाएंगे। अब पूड़ी का आटा गूंद लेते हैं। दो आलू को मैंने इस तरह से बारीक वाले से ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम एक कटोरी मतलब आटा डालेंगे, कोटू का आटा है ये, थोड़ा सा धनिया डालेंगे। इसमें हमें उतना ही आटा डालना है जितने में कि बिना पानी के ये आराम से गूंद जाए। थोड़ा सा नमक डाला है। अब इसको हल्के हाथों से हमें गूंदना है, पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालना है। अगर आपको ज़रूरत लगती है आलू है तो आप आलू डाल सकते हैं, नहीं तो बहुत कम पानी डालेगा। वैसे बिना उसके ही ये जब आप समेटेंगे तो बहुत आराम से ये आटा गूंद जाता है। इसमें बिना, क्योंकि पानी लगाएंगे तो आटा हमारा ये पतला हो जाएगा और हमारी पूरियां नहीं बन पाएंगी। थोड़ा सा घी लगा देंगे, ऑयल लगा देंगे इसमें। अब ये एक पॉलीथिन पे इस तरह से हम ग्रीस कर लेंगे। साफ मैंने कपड़े से कर लिया था इसको। अब इस पे हम इस तरह से रख करके पूड़ी को आप इसको चाहे तो हाथ से भी इस तरह से प्रेस कर सकते हैं, नहीं तो आप बेलन से इसको प्रेस करके आप आराम से रोटी बना सकते हैं, इसकी पूरियाँ बना सकते हैं। बस अब इनको पूरी बिल जाएगी तो हम इसको फ्राई कर लेंगे। और जैसे हमारी पूरियाँ फ्राई हो जाती हैं इसको हम निकाल लेंगे। और दूसरी पूरी भी मैं देखिए मैं फ्राई कर लेती हूँ।
अभी हमारी पूरियाँ भी बनकर रेडी हो गई हैं। चलिए अपनी थाली को फिर से असेंबल कर लेते हैं, क्योंकि हमने सबसे पहले आलू टमाटर की सब्ज़ी हमने सर्व कर ली है। फिर उसके बाद ये हमारे मसाले वाली अरवी और ये हमारी व्रत की खीर, मखाने की खीर और ये थोड़ा हमारे दही बड़े और साथ में कुट्टू की पूरी और ग्रीन चटनी। तो ये हमारी Vrat ki Thali रेडी है। तो आप प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए।